ग्राम भेसुन की मीना समाज के एक यूति को अन्य समाज के एक वेक्ति द्वारा दस दिन पूर वो अपरन का ले जाया गया था जिसकी सूचना परिजनों ने आरोपी के नाम जद काटा फोर्थाने में दे दी थी लेकिन दस दिन बात करीव ही नहीं करने पर आकरोशित मीना समाज के लोगों ने काटा फोर्थाने पहुच कर बागली सडियोपी संजीव मूले को ग्यापन दिया तथा 24 घंटे में यूती को परिजनों के सुपूर्थ करने की मांगी है सतवास संजै परसाई की रिपोर्थ पर काटा फोर्ड पुलिस को 24 घंटे का समय दिया गया है कल अगर दो बएक वाली का बरमद नहीं होती है तो मीना समा जुक्रांदोलन करेगी उसका जिम्मदार प्रसाशन रहेगा कि यह गाटापड़ थाना चेत्र का वेसूं गाव है वहां से एक लड़की लापता हुई है तो लोकी बालिक है इसकी रिपोर्ट थाने पर भूंदियों और अभी इसका कुछ पता नहीं चला है जिस लड़के के साथ हो गई है आप परामद्नी वहाई है तो उसकी हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा चेनल S24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना पुले बागली के प्राचिन जेटा संकर तीर्थ इस्तल पर पांच दियुसी मेले का आयजन किया जाता है इस दोरान ओम महाशक्ति गुरूप और विपिन शिवहरे मित्रमंडल बागली द्वारा परती वर्ष मेले में एक दिन के लिए छोटे बच्चों के लिए जूले फ्री कि साथ ही निशुलक जलेवी का वित्रन किया जाता है विपिन शिवहरे ने बताय कि लगातार साथ वर्षों से इसी प्रकार के बच्चों को निशुलक जूला जूलाए जा रहे हैं वहीं जलेवी का वित्रन किया जाता है जटा शंकर बाबा से प्रेना लेकर ये कारी प्रार इस आयोजन में खास बात यह है कि जो जलेबी वितरण की जाती है वो मेले में लगी दुकानों से ही खरीत कर वितरण की जाती है बच्चे भी उतसा के साथ जूलों में जूले के साथ ही जलेबी के भी आनद लेते हैं बागली से रभी पाटिदर की रिपोर्ट